नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज इकतीस अक्टूबर 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम पाँच बजे की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। प्रियंका बोली, पहली कैबिनेट में ओपीएस एक लाख पदों पर नियुक्ति का होगा फैसला, जीरो फीसदी ब्याज पर वह लोन देंगे। प्रियंका गांधी ने कहा कि पहली कैबिनेट बैठक में पुरानी पेंशन जो है स्कीम बहाल की जाएगी, एक लाख पदों पर नियुक्त किया जाना तय होगा, पाँच साल में पाँच लाख रोजगार देंगे, 680 करोड़ का स्टार्टअप फंड जीरो फीसदी ब्याज दर पर जो है लोन देंगे। प्रियंका गांधी ने कहा कि भाजपा सरकार ने कर्मचारियों से धोखा किया, पेंशन भी छीन ली, बुढ़ापे में सिक्योरिटी नहीं, बागवानों से किसानों से पूछिए, बड़े बड़े उद्योगपति दाम जो है तय कर रहे हैं, जब ऐसी स्थिति आ जाए तो बदलाव जरूरी है। यूपी और उत्तराखंड जैसे करिश्मे के प्रयास में भाजपा कांग्रेस ने भी लगाई पूरी ताकत। तो हिमाचल प्रदेश की जो है चौदहवीं विधानसभा की अठासठ सीटों के लिए चुनावी विसात बीत चुकी है। दिलचस्प हो चुकी इस सियासी जंग में भाजपा उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की तर्ज पर सरकारें बदलने का रिवाज तोड़ने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, तो कांग्रेस सत्ता में लौटने के लिए पसीना बहा रही है। भाजपा से बागी होकर निर्दलीय उतरे इन 21 नेताओं पर कार्रवाई की तैयारी। तो भाजपा से बागी होकर चुनाव मैदानों में उतरे निर्दलीय 21 नेताओं पर पार्टी कार्रवाई करने की तैयारी में है। पार्टी एक दो दिन में इन्हें छह साल के लिए निष्कासित करने के आदेश जारी कर सकती है। दस साल में पहली बार सत्तर रुपये प्रति किलो मिला लहसुन का बीज। तो जिला कुल्लू में जो है करीब 1500 हेक्टेयर में लहसुन की खेती जो है की जाती है। सूबे में लहसुन उत्पादन के क्षेत्र में कुल्लू जिला दूसरे स्थान पर है। चुनावी मुद्दा, शिमला में गरीबों के लिए जो है बनाने थे 224 आवास, 10 साल में बने चौंसठ। तो सर्वे में बचे बाकी 120 परिवारों को कहां और कब आवास मिलेंगे, इसकी नगर निगम के पास कोई ना योजना है और ना ही बजट है। स्मार्ट सिटी मिशन में भी गरीब परिवारों के लिए शुरुआती चरण में आवास बनाने की योजना थी, लेकिन बाद में यह सिरे नहीं चढ़ी। कुल्लू भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को किया नमन, कुल्लू में दी श्रद्धांजलि। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जो है सोमवार सुबह हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। धर्मशाला नॉर्थ जोन टीम से खेलेंगी हिमाचल की हरलीन, सुषमा और अनीशा। तो दिल्ली में north zone cricket team selection committee की बैठक में हिमाचल के कप्तान कप्तान जो है हरलीन देओल, विकेट कीपर सुषमा वर्मा और अनीशा अंसारी का चयन हुआ है।
शिमला ढल्ली में नौ मीटर ऊंची बनकर तैयार हुई ढली टनल, कंक्रीट से की जाएगी पक्की। तो डेढ़ महीने से गहराई की ओर चल रही खुदाई का जो है काम रविवार शाम को जो है लगभग पूरा हो गया है। अब एक दो दिन के भीतर टनल में जो है कंक्रीटिंग का काम शुरू किया जाएगा। मंडी आईटीआई चौक मंडी से गुजरें तो अपने ट्रैक का ध्यान रखें चालक, पुलिस ने लागू किया नया ट्रैफिक प्लान। तो वाहन चालक अगर छोटी काशी से गुजर रहे हों तो ध्यान रखें, शहर के आईटीआई चौक पर जाम की समस्या से निपटने के लिए पुलिस ने नया नया जो है ट्रैफिक प्लान लागू किया है। यहाँ अलग अलग ट्रैक बनाए गए हैं और अगर चंडीगढ़ मनाली एनएच से गुजरना है तो अलग ट्रैक का इस्तेमाल होगा। मंडी बस अड्डा आने और यहाँ से जाने के लिए अलग ट्रैक बनाया गया है। चुनावी मुद्दा, हिमाचल में तीन कारखाने फिर भी पड़ोसी राज्यों से महंगा मिल रहा सीमेंट। तो हिमाचल के बिलासपुर के बरमाणा में एसीसी, सोलन और बिलासपुर की सीमा पर बागा में अल्ट्राटेक और सोलन में अंबुजा की सीमेंट उद्योग स्थापित हैं। हैरानी की बात यह है कि इन तीनों कंपनियों की सीमेंट के दाम हिमाचल में ज़्यादा और बाहरी राज्यों में कम है। गुजरात नंबर की गाड़ी से पकड़ा दो लाख कैश, विधानसभा चुनावों के बीच जो है कहां से आ रहा पैसा। तो डहर मंडी से न्यूज़ है कि फ्लाइंग स्क्वाड टीम की एक के जो है अधिकारी विक्रांत शर्मा की अगुवाई में बीबीएमबी कॉलोनी पुलिस टीम के सहयोग से अहमदाबाद गुजरात नंबर के वाहन से दो लाख की अस्पष्टीकृत नकदी पकड़ी गई है। विवाहिता की मौत पर हंगामा, घर के आंगन में शव को जलाने पर अड़ा माइका पक्ष, पुलिस से धक्का मुक्की। तस्वीरें आप देख सकते हैं, डहर मंडी से न्यूज़ है। हिमाचल सब्जी मंडी गई नाबालिग हुई लापती लापता, परिजन बोले बेटी का हुआ है अपहरण। तो शिमला में सब्जी मंडी गई नाबालिग का नहीं लगा कोई सुराग, पुलिस से लगाई गुहार। तो हिमाचल के शिमला जिला में एक नाबालिग संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हो गई है। नाबालिग के परिजनों ने बेटी के किडनैप होने की आशंका जताई है। परिजनों ने बेटी की जो है हर जगह तलाश करने के बाद जो है पुलिस की मदद मांगी है। देश के पहले मतदाता श्याम शरण नेगी ने लौटाया बारह डी फार्म, बूथ पर जाकर डालेंगे वोट। चुनाव आयोग की तरफ से उनके स्वास्थ्य को देखकर भेजा था बारह डी फॉर्म। तो दोस्तों ये थी शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।